घर में कभी भी कोई दावत हो या रेस्टोरेंट में जाके हमें खाना खाना हो या कभी भी हम किसी शादी में जाते हैं तो सबकी एक फेवरेट रेसिपी है dal makhani. तो dal makhani आज हमने बनाई है घर पर, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनी है। इसको बनाने के लिए जो जो टिप्स हैं वो मैं आपको बताऊंगी। ये जो dal makhani बनी है रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा ये क्रीमी बनकर तैयार हुई है। इसको बनाने के लिए हमने जो जो चीज़ें ली हैं वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे हमने सबसे पहले उड़द दाल ले लेनी है। ये हमने छोटी एक कटोरी दाल की ली है। अगर हम देखें इसको सर्व कितने लोगों में होगी तो ये कम से कम दस लोगों में सर्व हो जाएगी इजीली। यहाँ पे वन फोर्थ कप हमने राजमा लेने हैं। अब इन दोनों चीज़ों को हमने साफ़ करना है, अच्छी तरह धो लेना है। इसको पहले हम धो के भिगो के रख देंगे थोड़ी देर के लिए। अगर आपके पास रात को टाइम है तो आप रात को भिगो के रख दें इसको और सुबह बनाएं तो बहुत ही ज़्यादा ये बढ़िया बनती है। इसको आपने दो से तीन पानी में अच्छी तरह धो लेना है और साफ़ कर लेना है। उसके बाद फिर इसको भिगोना है। अब राजमा को भी इसके साथ ही अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। दो से तीन पानी में इसको मैं एक बार धो लेती हूँ। अब दाल को मैंने अच्छी तरह धो लिया है। अब इसको भिगो के रख देंगे। इसके अंदर मैं थोड़ा सा गर्म पानी डाल रही हूँ। गर्म पानी डाल के इसको भिगो के रखेंगे रात भर के लिए या फिर तीन से चार घंटे के लिए। मैंने इसको रात भर के लिए भिगो के रख दिया है। राजमा भी हमारे बहुत अच्छे फूल गए हैं और दाल भी अच्छी तरह भीग चुकी है। अब इसको आप एक दिखाती हूँ, इसका कलर देखिए। जो पहले ये दाल हमारी ब्लैक थी, लेकिन जो इसका कलर है अभी हल्का सा ग्रीन आ जाएगा क्योंकि ये काफ़ी फूल चुकी है। अभी इसको आपने एक बार और साफ़ कर लेना है। पानी इसका जो है ये थोड़ा मैला सा हो गया है, इसको आप एक बार निकाल दें। पानी निकाल के हम इसको कुकर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसको हम कुकर में बनाएंगे तो ये जल्दी बन जाती है। नॉर्मली जब ढाबों में हम दाल खाने जाते हैं तो वो बहुत लो फ्लेम पे पकाते हैं, तो आपने भी इसको लो फ्लेम पे पकाना है। इसके अंदर ठंडा पानी बिल्कुल नहीं डालना है, सबसे बड़ी बात है। पानी इसके अंदर हम गर्म डालेंगे। तो यहाँ पे डाल देते हैं आधा चम्मच हम हल्दी का। हल्दी ऑप्शनल है, आप ना डालें तो भी चलेगा। यहाँ पे नमक डाल देते हैं, आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक डालिए। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच नमक का डाल दिया है। यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, इससे इसका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। अब हम इसको पकाएंगे, लेकिन इसमें अदरक और लहसुन की पेस्ट डालनी है। इसमें दो हरी मिर्च की पेस्ट भी मैंने बनाकर डाली है। दो हरी मिर्च, लहसुन और अदरक, दोनों चीज़ों की पेस्ट हमने इस तरह तीनों चीज़ों की बना ली है। अब इसके अंदर डाल के इसको मिक्स कर देते हैं हल्का सा। अब इसको हमने छः विसल आने तक, छः से सात विसल आने तक पका लेना है। दो विसल हम तेज़ गैस पे लगाएंगे और बाकी की हम स्लो गैस पे कुकिंग करेंगे। यहाँ पे मैंने दो चम्मच ऑयल के डाल दिए हैं। ऑयल आप कुकिंग ऑयल कोई भी डालिए, उससे दाल हमारी बाहर की तरफ नहीं निकलती है जब इसको बॉयल करते हैं। तो अब हमने इसको बॉयल दे दिया है। अब हम इसका ढक्कन लगा लेते हैं। ढक्कन बंद करके पहले हम दो विसल तेज पे लगाएंगे, तेज़ आंच पे लगाएंगे। उसके बाद चार से पाँच विसल आप लगाइए बिल्कुल स्लो पे। तो यहाँ पे दो विसल लग चुकी हैं। फ्लेम को मैं लो कर देती हूँ। अब इसको पकने देते हैं।
तो दाल हमारी बनकर रेडी हो गई है। मैंने छः विसल के बाद इसको निकाल लिया है। बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह ये पक चुकी है, बिल्कुल गल गई है। दाने बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं। अब देखिए यहाँ पे अब हम इसके लिए बनाएंगे तड़का। तड़का कैसे बनाना है उसके लिए आप देख लीजिएगा। यहाँ पे आपने पहले क्या करना है, हल्का सा दाल को मैश कर देना है। इस तरह मैं कड़छी से ही हल्का सा मैश कर देती हूँ। अब हमने कढ़ाई रखी है गर्म होने के लिए, उसमें सरसों का तेल डालेंगे। दो बड़े चम्मच आपने सरसों के तेल के डाल लेने हैं और बहुत अच्छी तरह इसको गर्म कर लेना है, इसमें से धुआं निकल जाना चाहिए। अब इसके अंदर डाल देंगे दो चम्मच बटर के। तो बटर भी आपने बराबर मात्रा में ही इसके अंदर डाल देना है। तेल हमने इसलिए डाला था कि बटर हमारा जले ना। अब इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच जीरे का। जीरे को इसके अंदर क्रैकल करेंगे। अभी बटर की थोड़ी झाग है, जैसे जैसे इसको हम कुक करेंगे वो ख़त्म हो जाएगी। यहाँ पे हम लहसुन की पेस्ट डाल देते हैं एक चम्मच और इसको हल्का सा भून लेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है। जब ये अच्छी तरह भून जाए तो इसमें एक प्याज की प्यूरी डाल दें। मैंने एक प्याज की बिल्कुल स्मूथ प्यूरी बनाई है। यहाँ पे हमने इसको पीसेस में नहीं कट करना है, प्यूरी ही बनानी है क्योंकि ये अच्छी तरह मिक्स हो जाएगी। तो इस प्याज को हमने भून लिया है। तो यहाँ पे हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का डाल देते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च से इसमें कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। इसको आपने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। जब कश्मीरी लाल मिर्च का अच्छा सा कलर आ जाए तब इसके अंदर आप टमाटर डाल दीजिए। मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर उनको प्यूरी बना लिया है और अब इसके अंदर डाल के इसको पकाएंगे। आपने टमाटर को इतनी देर तक पकाना है जब तक ये अच्छी तरह ऑयल ना छोड़ दे। तो देखिए इसका कलर लाल मिर्च का भी बहुत अच्छा आ गया है, टमाटर भी बहुत अच्छे भुन गए हैं। अब हमने इसके अंदर डाल देनी है दाल। जो दाल उबाल के हमने रखी हुई है उसको डाल देते हैं। हल्दी डालने से इसका कलर हल्का सा येलो हो जाता है। अगर आप हल्दी नहीं डालेंगे तो इसका कलर हल्का सा ब्लैक आएगा। वो आपकी मर्जी है, वो इस तरह कर सकते हैं आप। अब देखिए तड़के में डालते ही दाल का कलर कितना फर्स्ट क्लास हो गया है, बहुत ही बढ़िया आया है। यहाँ पे हल्का सा गर्म पानी आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं और यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला भी डालेंगे। गरम मसाले से इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं धनिया पाउडर। धनिया पाउडर के दो बड़े चम्मच आपने डालने हैं, जिससे इसका टेस्ट और ज़्यादा एनहेंस होके आएगा। और इसको अब अच्छी तरह करेंगे मिक्स और हल्की सी आंच पे इसको पकाते रहेंगे। अब इसके अंदर हमने कसूरी मेथी क्रश करके डाल देनी है। ये भी फ्लेवर का काम करती है और इससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अब इसको पकाने के बाद यहाँ पे हमने फ्रेश क्रीम या फिर फ्रेश मलाई डाल देनी है। यहाँ पे आधी कटोरी आप इसकी डाल सकते हैं। मैंने तीन बड़े चम्मच डाले हैं और अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं। क्रीम डालने से हल्का सा कलर पहले चेंज हो जाएगा, लेकिन जब आप पकाओगे तो कलर दोबारा से वापस वही आ जाता है। अब इसके ऊपर से डालना है धनिया। दाल हमारी बनकर तैयार है और बहुत ही बढ़िया क्रीमी बहुत ही स्मूथ सी ये दाल बनकर तैयार हुई है। आप इसे इंजॉय करेंगे। लेकिन इससे पहले हमने इसके ऊपर एक तड़का लगाना है। यहाँ पे दो चम्मच देसी घी के लिए हैं। देसी घी को आपने अच्छी तरह गर्म कर लेना है और इसमें डाल देना है लहसुन। लहसुन हमने डाला है एक छोटा चम्मच। इसकी हमने थोड़ा क्रश करके इसको डाला है। इसके थोड़े से मुंह में दाने आएंगे तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। इसको हमने थोड़ा ज़्यादा पका लेना है और अब इसको डाल देते हैं दाल के ऊपर से। तो लीजिए, तड़के को भी हमने इसके ऊपर से डाल दिया है। अब इसको कर लेते हैं मिक्स और दाल हमारी बनकर तैयार है। आप इसे सर्व करेंगे और यकीन मानिए इतनी ज़्यादा टेस्टी ये दाल बनी है कि आप ढाबे वाली दाल का टेस्ट भूल जाएंगे अगर आप इस तरह एक बार दाल बनाकर देखोगे। तो चलिए इसे करते हैं अब हम सर्व। और इसका टेक्सचर देख सकते हैं, इसका कलर देख सकते हैं, इसकी थिकनेस देखिए कितनी ज़्यादा बढ़िया आई है। जिस तरह आप रेस्टोरेंट में जाके ऑर्डर करते हो वैसी ही दाल बनकर ये तैयार हुई है। टेस्ट तो इसका बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। आप इसको चावल के साथ, नान के साथ, रोटी के साथ जैसे भी इंजॉय करना इंजॉय कर सकते हो। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा और दुआओं में हमें याद रखिएगा। Thank you for watching.